कहावत है कि इश्क और जंग में सब जायज है पर युद्ध की ये तस्वीर है इस कहावत को यूधा साबित कर रही है आश्या ने खंडहर में बदल गई है जहां तक जिधर तक नजर जाती है मलबा ही मलबा बिखरा पड़ा है पंपारी और हमले के बाद की ये तस्वीर हैं लोगों का दर्द बया कर रही है जमीन पर पड़े बच्चों के खिलोने से हमले से तबाही का अंदाजा लगाया जा सकता है इमारतों की डेर से निकलती ये लाशें युद का मनजर बता रही है ये तस्वीर कहीं और की नहीं बलकि गाजा के शरणार्थी कैम नुसिरात की है इसरेल पर आरोप है कि उसने सेंट्रल गाजा के शरणार्थी कैम पर हमला किया है जिसमें 18 से जादा लोगों की मौत हो गई है हलाकि इसरेल ने इस पर कोई टिपड़ी नहीं की है हमले का वीडियो देखकर ये अंदाजा लगाया जा सकता है कि इसरेल गाजा का नामुने शान मिटाने में जुटा है इसरेल गाजा के हरे कट्डे पर निशाना बना कर हमला कर रहा है इसरेल गाजा को दुनिया के मैप से हटाने की कसम खाई है इसरेल गाजा के किसी एक जगे को निशाना नहीं बना रहा बलकि वो चुन चुन कर उसकी रीड की हट भी तोड़ने में जुटा हुआ है इसरेल ने गाजा बॉर्डर पर मौझूद रफा कैमप पर भी 24 दिसंबर की राद दो बज़े के आसपा सहमला किया जिसमें कई लोगों की गायल होने की खबर है उत्तरी गाजा की बड़ी इमारते हों या दक्षने गाजा की कैमप इसरेल सब को मलबे में मिठाने की कोशिच में लगा हुआ है फी हवाले साथ ने गामत ताइरात असराइलिये ब कस्ष मनजल उमा बलॉफ अतना कि अल्कसिफ याईनी कुल मन्तगा सहित अल्कसिफ जीना निजवी फशुफना दमार इन्तशाइप हो याईनी इसरेल ने गाजा को पूरी तरह से घेर लिया है वो दक्षन से लेकर पश्चन और मद्ध गाजा में हमला कर रहा है नुसरा रफा से 32 किलो मेटर की दूरी पर है गाजा के हालत अब बहुत नाजुक है इसरेल अपने उपर हुए हमले का बदला लेने में पीछे नहीं हटेगा और शायद यही कारण है कि वो आम लोग और सैनिक में फ़र्ट नहीं कर पा रहा है इसरेल ने साफ कर दिया है कि वो जब तक हमास का नाम और शान नहीं मिटा देता तब तक बो शान्त नहीं बैखने बादा ताल्या को देखते हुए नफी अमदान्त के देखतो हैं लोगों के लिए राहत समद बौचाई जार अजाराई ही है संयुत राश्ट के मुठाप घाजा में अकाल का खत्रा बढ़ रहा है और अगर हालात ऐसे ही रहे तो वहां लोगों को दाने दाने के लिए मौताज होना पड़ेगा और इसका बच्छों परसर सबसे जादा होगा अठतर दिन से जारी जंग में घाजा ने अब तक अपने बीस अजार से जादा लोगों को खो दिया है और अभी भी वहां हम ले थमने का नाम नहीं ले रही है IDF यानि इस्रेली डेफेंस फोर्स के प्रवक्ता की उच से कहा दिया है कि घाजा में भारी मात्रा में हथियार है दाराज दोफा में हमारे सैनिकों ने ऑपरेशन के दौरान स्कूलों को स्कैन किया इस दोरान हमास की नौसेना कमांडो 21 से समंधित रॉकेट उपकरा और दूसरे हथियार पाए गए इस्रेली बलोने जमीनी युद्ध के दोरान हमास के एंटी टैंक मिसाईलों और रॉकेटों सहे लग भग 30,000 विस फोटक उपकरणों को भी नश्ट कर दिया है या उनको जब्द कर लिया है पर अब बड़ा सवाल है आगे क्या इस्रेल हमलों से घाजा के दुर्धशा करने में चुटा है और ऐसे में हमास का समर्थन करने वाले लोगों में गुस्सा उबाल पर है वो किसी भी हालत में नेतनियाहू को माफ नहीं करने की शबत ले रहे है पूरी दुनिया में इस युद्ध को लेकर प्रदर्शन हो रहे है लोग घाजा के समर्थन में सड़कों पर उतर रहे है लोगों में युद्ध को लेकर गुस्सा है ये या मन है यहां लोग हजारों की संख्या में इस्रेल के खिलाब प्रदर्शन कर रहे हैं और साथ ही अमेरिका के खिलाब भी नारिबाजी हो रही है वहीं जकारता में भी लोगों ने अमेरिकी अम्बसी के बाहर खड़े होकर जम करना रिबाजी की और फिलस्तीन का समर्थन किया इसरेल हमास योद के दोरा पिछले 24 गंटे में मारे गया लोगों की बात करें तो यहां कड़ा करीब 200 के करीब है इसको लेकर अमेरिकी राश्टरपदी जो बाइडन ने इसरेली प्रधान मंत्री बेनमिन नेतन्याहू को फोन किया और हालातों के बारे में जानकारी ली है घाजा में इसरेल का अक्रमर्ण हाल के इतिहास में सबसे विनाशकारी सैन्ने अभियानों में से एक रहा है जिसने घाजा के 2.3 मिलियन लोगों में से लगभग 85 पीजदी लोगों को बेघर होने के लिए मजबूर होना पड़ा है संयुक्त राष्ट और अन्य एजेंसियों के सब्ता एक रिपोर्ट के अनुसार घाजा में आधे मिलियन से अधिक लोग यानि आबादी का एक चौथाई भूख से मर रहे है हमास की कर्टूतों का नुक्सान आम फिलिस्तीनी मौत और दबाही के दोर पर पुगत रहा है इन हमास लड़ाकों की संख्या ज्यादा से ज्यादा 30 से 40 हजार बताई जा रही है लेकिन इनकी वज़ा से करीब 30 लाख के आबादी खून के आसूर हो रही है जिनका कोई कसूर नहीं है बच्चे, महिलाओं की मौतों के खबर ने पूरी दुनिया को जड़ जोर कर रख दिया है लेकिन ना तो इस्रेल हमला करने से रुख रहा है ना सीस फायर के लिए तयार है ना ही हमास प्रतिकार से रुखने वाला है इस बीच घाजा है जो जल रहा है दिन, हफ़े, महीने और अब दो साल बदलने जा रहा है